टीम इंडिया के ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को घुटने की चोट के चलते एशिया कप के बचे मैचों से बाहर होना पड़ा था। अब जडेजा के अगले कुछ महीनों तक क्रिकेटिंग एक्शन से दूर रहने की आशंका जताई जा रही है। भारतीय टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ ने रविंद्र जडेजा को टी-20 वर्ल्ड कप 2022 में उपलब्धता को लेकर बड़ा अपडेट दिया है। एशिया कप 2022 में आज चार सितंबर भारत और पाकिस्तान के बीच Dubai international cricket stadium में मुकाबला होने जा रहा है। दुबई इंटरनेशनल cricket स्टेडियम में होने वाले मुकाबले पूरी दुनिया की नजर टिकी है। इस ब्लॉकबस्टर मुकाबले में टीम इंडिया की कप्तानी रोहित शर्मा के हाथों में होगी। वहीं बाबर आजम पाकिस्तानी टीम की बागडोर संभालने जा रहे हैं। भारत ने पाकिस्तान को पिछले रविवार को ही पांच विकेट से हराया था। ऐसे में उसके हौसले काफी बुलंद हैं। द्रविड़ ने जडेजा को लेकर दिया बयान। पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले से पहले से भारतीय टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाग लिया। इस दौरान द्रविड़ ने चोट से जूझ रहे ऑलराउंडर जडेजा के टी-20 वर्ल्ड कप 2021 में उपलब्धता को लेकर बड़ा अपडेट दिया है। राहुल द्रविड़ ने कहा है कि अक्टूबर में शुरू होने वाले टी-20 वर्ल्ड कप से जडेजा को बाहर मानना फिलहाल उचित नहीं होगा। राहुल द्रविड़ ने कहा है रविंद्र जडेजा को घुटने में चोट लगी और वह एशिया कप से बाहर हैं। विश्व कप के लिए अभी भी समय है, इसलिए अब उन्हें समय बाहर नहीं मान सकते। वह मेडिकल टीम की देखरेख में है। जब तक हमारे पास उसके बारे में बहुत स्पष्ट तस्वीर नहीं आती तब तक उसे बाहर मानना या उस बारे में बहुत अधिक टिप्पणी करना उचित नहीं है। द्रविड़ को अपनी टीम पर पूरा भरोसा। राहुल द्रविड़ ने बताया कि टीम ध्यान इस समय पाकिस्तान के खिलाफ सुपर फोर मैच पर है, जो रविवार चार सितंबर को होना है। द्रविड़ ने कहा कि स्क्वाड बिल्ड करने का पूरा उद्देश्य यह है कि वह किसी भी परिस्थिति में खेल सके। फोकस पाकिस्तान के खिलाफ मैच पर है। मुझे पूरा विश्वास है और हमारे पास वास्तव में अच्छा गेंदबाजी आक्रमण भी है। हर कोई कोशिश करने और कामयाबी हासिल करने के लिए बहुत उत्सुक है। जडेजा तीन महीने तक बाहर रह सकते हैं। गौरतलब कि पीटीआई एक रिपोर्ट में रविंद्र जडेजा को टी-20 वर्ल्ड कप में भाग लेना मुश्किल है। जडेजा के घुटने की सर्जरी करानी होगी, इसके कारण वह कम से कम तीन महीने तक खेल से बाहर रह सकते हैं। बीसीसीआई के एक अधिकारी ने पीटीआई से कहा कि जडेजा के दाएं घुटने की चोट काफी गंभीर है, उन्हें एक बड़ी सर्जरी करानी होगी और वह अनिश्चित समय तक cricket से बाहर रहेंगे। इस समय अगर एनसीए की मेडिकल टीम के आकलन को देखा जाए तो उनकी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वापसी के लिए कोई समय नहीं दी गई। वैसे अभी इस बात की पुष्टि नहीं की जा सकती है कि एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट साल मामला जिससे उबरने में जडेजा को छह महीने से ज्यादा का समय लग सकता है, लेकिन कुछ हद तक कहा जा सकता है कि जडेजा कम से कम तीन महीनों के लिए खेल से बाहर रहेंगे। जडेजा के घुटनों में काफी लंबे समय से समस्या रही है, चोटों से परेशान रहे जडेजा। एशिया कप से पहले आईपीएल 2022 के दौरान भी रविंद्र जडेजा को चोट लग गई थी, जिसके चलते उन्हें कुछ मैचों से बाहर होना पड़ा था। जडेजा ने इसके बाद इंग्लैंड दौरे के जरिए मैदान पर कमबैक किया था। उसके बाद से वह लगातार शानदार परफॉर्मेंस चल रहे हैं। अब उनका बाहर होना टीम इंडिया के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।